वैवाहिक संबंध टूटने के दस में से चार मामलों में घर का वास्तु दोष होता है। इसलिए अपने वैवाहिक जीवन में सुख शांति बनाए रखने के लिए घर के वास्तु का ध्यान रखना चाहिए। बेडरूम को हमेशा साफ सुथरा और सुसज्जित रखना चाहिए। महिलाएँ बेडरूम के कोने में पूजा स्थल बना लेती हैं, ऐसा करने से बचना चाहिए। यदि बेडरूम में ही पूजा स्थल बनाना मजबूरी है तो पूजा स्थल और बेड के बीच लकड़ी का पार्टीशन लगाकर अलग कर देना चाहिए। बेडरूम में देवी देवता तथा मृत परिजन की तस्वीर न लगाएँ। इनके स्थान पर प्रेमी जुगल या प्रेम और रोमांस को प्रकट करने वाली तस्वीर लगाएँ। बेड को दरवाजे के ठीक सामने नहीं लगाना चाहिए। कोशिश करें कि अपने डबल बेड के लिए सिंगल गद्दे का प्रयोग करें। डबल गद्दे पति पत्नी के बीच अलगाव और दूरियों का कारण बनता है। बेडरूम में बेड के सामने शीशा नहीं लगाना चाहिए। बेडरूम में युद्ध, संताप, प्रतीक्षा और पश्चाताप की तस्वीरें नहीं लगानी चाहिए।